हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, तहे दिल से स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, आज हम उस विषय के बारे में आपको जानकारी देंगे जिसका आपको हर माह इंतजार रहता है, बेसब्री से इंतजार रहता है। जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे आपकी राशि अनुसार उपाय, ताकि अप्रैल का महीना आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आए। तो आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. नमस्कार सर।
नमस्कार
सर, जैसे कि संवत 2076 का प्रारंभ हो रहा है तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, साथ ही राशि चक्र के बारे में भी आपसे जानकारी प्राप्त करेंगे।
जी। आइए दर्शकों, बात करते हैं नव वर्ष की, नूतन वर्ष की और आपकी राशि चक्र की भी। देखिएगा, सबसे पहली बहुत बड़ी खुशखबरी है कि सनातन धर्म के हिसाब से, हिंदू धर्म के हिसाब से नववर्ष चैत्र माह की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से प्रारंभ होता है, हर वर्ष होता है। मार्च के एंड में या अप्रैल के फर्स्ट सप्ताह में ऐसा संयोग बनता है। बाकी कई बार तिथियां आगे पीछे थोड़ा हो जाती हैं, घट जाती हैं तिथियां, कई बार तिथि हास भी हो जाता है, तो वो चीज़ अलग होता है। लेकिन हमेशा मोटी सी हम बात याद रखें कि हिंदू नववर्ष, हिंदू पंचांग का प्रारंभ, हिंदू नववर्ष का पंचा प्रारंभ, हिंदू कैलेंडर का प्रारंभ और संवत का आगमन, संवत का एंड और प्रारंभ, ये आप मान के चलिएगा हमेशा जो होता है वो चैत्र शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से प्रारंभ होता है। और हमारे ऋषियों का चिंतन देखिएगा कि हम नववर्ष मनाते हैं तो हम नववर्ष जो मनाते हैं वो भगवती की साधना और आराधना से मनाते हैं। यानी कि भगवती कौन है? जगजननी है, माँ है। माँ के आशीर्वाद को लेकर के अगर कोई बच्चा अपना सफ़र प्रारंभ करता है, अपना जीवन प्रारंभ करता है, तो निश्चित निश्चित तौर से उसका जीवन सफल होता है। और हमारे ऋषियों ने यही चिंतन हजारों वर्ष पूर्व किया और उन्होंने कहा कि जिस वक्त आप नववर्ष मनाएं, अपने बही खाते बनाएं, नए साल का पूरा ब्यौरा तैयार करें, तो हम जब नववर्ष में पदार्पण करते हैं तो हम भगवती की पूजा से, यानी कि उस दिन प्रथम नवरात्रि भी होता। और इस बार ये तिथि कब पड़ रही है, आप सब ध्यान से सुन लें। 6 अप्रैल, दिन शनिवार, उस दिन शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा है चैत्र मास की।
हो सकता है आप ये कार्यक्रम कई बार मेरा बाद में भी आप देखते हैं, तो लेकिन आप जिन्होंने उस दिन से नवरात्र प्रारंभ ना किए हों तो ऐसी कोई बात नहीं है, आपसे जितना जैसे बन पड़े आप अपने राशि चक्र के उपाय कर लेना, ठीक। दूसरी बात कि ऋषियों के चिंतन के साथ साथ कन्या पूजन, माँ भगवती के घट की स्थापना और पूरे अष्टमी नवमी पर्यंत तक हम नवरात्रों की बेला में विशेष प्रकार की साधना आराधना को करते हुए हम अपने नव वर्ष का प्रारंभ करते हैं। ये कितनी बड़ी सोच है, ये कितनी बड़ी बात है। हम ऐसा नहीं कि हम साहब सैर सपाटे पे निकल जाएं, हम हुल्लड़बाजी करें, हम हू हा करें, नहीं साहब, हम भगवान के भजन यजन के साथ एक नव वर्ष को प्रारंभ करते हैं। उसमें आपको क्या विशेष करना होगा, ये सारी चीज़ें वक्त आने पे हम आपको बताते ही रहते हैं, बहुत सारी बातें। लेकिन विशेष तौर से नए संवत्सर में अगर हम अपने राशि चक्र पे ध्यान दें, हम अपने राशि से संबंधित विशेष उपाय करें तो हमें विशेष प्रकार का लाभ मिलेगा। मैं आपको आपकी राशि से संबंधित उपाय लंबे समय से बताता आ रहा हूँ, आ रहा हूँ ना। लेकिन एक बात ध्यान रखें कि इस वर्ष, इस समय जो ये नया वर्ष प्रारंभ हो रहा है, उस महीने में यदि आप अपने राशि चक्र के उपाय करते हैं तो आपको बेमिसाल लाभ मिलेगा। हम किस वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं? 2019 में तो हम हैं ही हैं, लेकिन samvant 2076 में हम प्रवेश कर जाएंगे 6 तारीख की प्रातःकाल से। यानी कि हम यदि अंग्रेजी कैलेंडर की बात करें, अंग्रेजी कैलेंडर से भी हम सत्तावन साल 57 इयर्स आगे हैं। अगर हम कैलेंडर की भी बात करें, ये नव संवत्सर प्रारंभ हो रहा है, ये शनिवार की प्रा-, प्रातःकाल से प्रारंभ हो रहा है, भगवती की पूजन से प्रारंभ हो रहा है। तो इस बार अपने राशि से संबंधित उपाय आपको करना ही करना है। कई बार आप मुझसे पूछते हैं, बेटा नहीं करता तो क्या माँ कर ले? बिल्कुल कर ले। पति नहीं करते पत्नी कर ले, पत्नी नहीं करती तो पति कर ले। घर से कोई भी उपाय करे लेकिन करे जरूर। और मेरे दर्शकों, आप किसी भी, अ, पूजा से, किसी भी इष्ट से, किसी भी भगवान से यदि आप जुड़े हैं तो ध्यान रखना, शनिवार की सुबह 6 अप्रैल को कुछ ना कुछ पूजा पाठ अपने आराध्य की जरूर करना, ताकि ये नववर्ष आपका बहुत अच्छे से व्यतीत हो। और साथ में यदि संभव हो सके जो मैं आपके राशि चक्र के उपाय बताऊंगा वो भी आप जरूर करना। हर संवत्सर जब प्रारंभ होता है तो उसका अपना एक विशेष नाम होता है, और इस संवत्सर का जो विशेष नाम है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। परिधारी नामक, परिधारी नामक ये संवत्सर प्रारंभ हुआ है। जी हाँ, केवल अंग्रेजी में तो इतनी गणना होती है कि 2019 आ गया, 2020 आ गया, 2025 आ गया, लेकिन हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, सनातन धर्म के हिसाब से उस साल का नाम भी होता। खाली इतना ही नहीं कि 2019, उस वर्ष का नाम भी होता है। अब जैसे 2076।
प्रारंभ हो जाएगा। और यदि आप मेरी वीडियो यदि बाद में देख रहे हैं तो समझ लेना कि वो प्रारंभ हो चुका है छः तारीख से। इस संवत्सर का नाम भी है परिधारी। और इस अप्रैल के महीने में तीन चीज़ें और विशेष आ रही हैं सबके लिए, जैसे महावीर स्वामी, भगवान महावीर स्वामी की जयंती भी है, हनुमान जयंती भी है और श्री रामनवमी भी है। तीन तीन बड़े पर्व भी इस महीने में हैं और ऊपर से हमारा नया वर्ष प्रारंभ हो रहा है। तो सभी को नव वर्ष की ढेर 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 सारी शुभकामनाएं। आपका जीवन बहुत अच्छे से व्यतीत हो, भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करे। इन्हीं शब्दों के साथ हम अब आगे अपनी वाणी को प्रारंभ करेंगे और आपकी राशि का ब्यौरा और राशि के हमें क्या-क्या उपाय करने हैं वो हम आपको बताना प्रारंभ करेंगे। जी
दर्शकों, नए संवत्सर से जुड़ी आपने जानकारी प्राप्त की। आइए इसी के साथ अब कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और राशि चक्र में बात करते हैं meen rashi के बारे में। सर, अंतिम राशि meen rashi के बारे में आपसे बात करेंगे। meen rashi के जातक अप्रैल मंथ के लिए क्या विशेष उपाय अपनाएं ताकि अप्रैल का महीना उनके लिए ढेर सारी खुशियों की सौगात लेकर आए?
जी आइए दर्शकों, सबसे पहले तो नए संवत्सर की आपने बातें सुनी ही सुनी। ये हिंदू नववर्ष 6 अप्रैल प्रारंभ हो जाएगा प्रातःकाल की बेला से। हम सबको खुशियां नसीब हों, हम सबको जीवन में आनंद आए, ऐसी हम भगवान से, उस करुणामयी से आप सबके लिए करबद्ध होकर के प्रार्थना करते हैं कि भगवान सबको सुख शांति दे। राशि का पड़ाव अंतिम हो रहा है। meen rashi 12वें नंबर पर आती है और meen rashi के जो स्वामी हैं वो बृहस्पति हैं, है ना। पीला रंग होता है और उपासना साधना में पीले रंग का महत्व इसमें जुड़ जाता है। एक चीज़ वो जो विशेष कहना चाह रहा हूँ हर एपिसोड में, ये ध्यान रखें कि नया साल प्रारंभ है 6 तारीख से, तो जो आप अपनी राशि से संबंधित, meen rashi से संबंधित उपाय कर रहे हैं, ये भी सोच के करिएगा मैं साल की शुरुआत के ही उपाय कर रहा हूँ ताकि मेरा पूरा साल अच्छे से व्यतीत हो। बृहस्पति देव, गुरुदेव मुझे वर्ष भर मेरे क्षण क्षण को खुशियों से भर दें, ऐसा भी हमें सोचना है। और फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन, शुरू में अच्छे उपाय हो जाएं तो पूरा वर्ष आनंद रहता है। खेत की शुरू में ही गोड़ाई निराई अच्छी हो जाए तो फसल अच्छी आती है। अब हम बात करते हैं आपकी राशि की। आपकी राशि जिनकी जन्म की राशि मीन है या पुकारते नाम की राशि मीन है, वो सभी लोग, सभी जातक ये उपाय कर सकते हैं। ठीक, अगले महीने के उपाय फिर बताएंगे। इस बीच नवरात्र भी है, हनुमान जयंती भी है, महावीर जयंती भी है, बहुत सारी चीज़ें आपको समय समय पे बताएंगे। इसलिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब पर हम बहुत फोकस करते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको हम बताने का प्रयास करते हैं। बृहस्पति आपकी राशि के देव हैं और पीला रंग है, तो केसर का तिलक मस्तक पे, जिह्वा पे जरूर लगाएं। जिनकी राशि है अप्रैल के महीने में 3 या 2 बृहस्पतिवार ऐसा जरूर करें।
गुड़ गौशाला में कम से कम 900 ग्राम या एक किलो गुड़ गौशाला में दो बृहस्पतिवार जरूर दे के आए। केले का पेड़ हर जगह होता है और पीपल का पेड़ भी करीब करीब हर जगह होता है। तो जहाँ केला ना हो पीपल, पीपल ना हो तो केला, और दोनों हो तो दोनों। बृहस्पतिवार के दिन एक लोटे में हल्दी वाला जल ले जाएं, दो देसी घी के दीप ले जाएं बना करके, देसी घी के, ध्यान रखें। और देसी घी के दीप जो बनाएं, दीप के बीच में थोड़ी हल्दी डाल लें। दीप चाहे मिट्टी का हो या आटे का हो। पीपल देव के सन्निकट जाएं और केले देव के भी सन्निकट जाएं। पहले जाएं पीपल देव पर। पीपल देव पर जाकर के ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः नौ बार बोलें, दीप प्रज्वलित कर दें और थोड़ा सा कोई पीली मिठाई ले जाएं, उनके मूल में चढ़ा दें और हल्दी वाला पीला जल ले जाएं, आधा उसमें चढ़ा दें या पूरा चढ़ा दें। दूसरा एक लोटा और बना लें फिर जल का, थोड़ी हल्दी एक्स्ट्रा ले जाएं, मंदिर में जल मिल जाता है, वहीं से जल भर के उसमें पीला हल्दी मिला लें। पीपल को नमस्कार करें, जड़ को तने को छुएं और आशीर्वाद का उनसे ऐसा अनुग्रह करें, हमें आशीर्वाद दें ब्रह्मदेव, आपकी कृपा से हमारा ये नववर्ष अच्छे से जाए, हमारा जीवन अच्छे से व्यतीत हो। ऐसा तीन बृहस्पतिवार या दो बृहस्पतिवार जरूर करें जिनकी meen rashi है। आगे बढ़ते हैं, आप केले पे जाएं। केले पर जाने पर भी थोड़ा मिष्ठान चढ़ाएं, हल्दी वाला जल चढ़ाएं और एक देसी घी का दीप जलाएं। ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः ग्यारह या नौ बार बोलें और उनसे भी ऐसी ही कामना करें। बेटे के लिए माँ कर सकती है, माँ के लिए बेटा कर सकता है, कोई भी किसी के लिए ये उपाय कर सकता है, किसी तरह का कोई हर्ज नहीं है, कोई डर नहीं है। वहम ना रखें किसी तरह का आप मन में। आपकी जन्म पत्रिका के बृहस्पति भी उज्जवल होंगे। कई बार गुरु चांडाल दोष होता है, गुरु दोष होता है, कई बार गुरु आपके नीच राशि के होते हैं, मकर राशि के होते हैं, तो आपके गुरु भी उचित फल देंगे जब आप इस प्रकार के उपाय करते हैं। आपकी हथेली में जुपिटर माउंट का भी आपको असर दिखने लगेगा जब आप इस प्रकार के उपाय करते हैं। ठीक है, तो आप अच्छे से कर लेना। और दान की बात कर लेते हैं। पीली मिठाई आप बांट सकते हैं बृहस्पतिवार के दिन, पीला कपड़ा पहन सकते हैं, पीली जेब में कोई रुमाल आदि रख सकते हैं, अच्छा लाभ मिलेगा। हाँ, एक बेस्ट उपाय, सिर्फ अप्रैल के महीने में एक बृहस्पतिवार ही उपाय करना, किसी साधु को, सन्यासी को, दुर्वेश को पीले रंग के वस्त्र गिफ्ट करें, उनको देवें, इससे बहुत अच्छे लाभ की आपको प्राप्ति अवश्य होगी। मनीमन गुरु के बीजात्मक मंत्र का बृहस्पतिवार के दिन पाठ कर सकते हैं, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरुवे नमः। और अन्य मजहब के जो लोग हैं वो अपने इष्ट का ध्यान करें, अपने जिनको वो मानते हैं उनको फॉलो करें अच्छे से प्रेम से।
और वो पुस्तकें दान कर सकते हैं, किताबें दे सकते हैं, कुछ भी ऐसा बच्चे का ज्योमेट्री का सामान दे सकते हैं, पढ़ाई लिखाई से मुतालिक कोई भी सामान हो उसको वो किसी को गिफ्ट कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, कहीं भी ऑर्फन प्लेसेस में दे सकते हैं, बैग्स दिला सकते हैं बच्चों को, है ना, बच्चों का टिफ़िन दिला सकते हैं, टिफ़िन बॉक्स दिला सकते हैं, बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा। तो एक या दो बृहस्पतिवार ऐसा करने से आपकी राशि में उज्ज्वलता आएगी, आपको लाभ मिलेगा। गुरु का बीजात्मक मंत्र भी बता सकते हैं, जो पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, अद्भुत लाभ की प्राप्ति होगी। ओम गुम गुरुवे नमः, ओम ग्राम गिरिम गुरोम से गुरुवे नमः, इस मंत्र को भी पढ़ सकते हैं। अब हम गुरु का गायत्री मंत्र आपको बताते हैं, आप नोट कर सकते हैं। ओम अंगिरसाय विद्महे दिव्य देहाय धीमहि तन्नो जीव प्रचोदयात्। पुनः सुने, ओम अंगिरसाय विद्महे दिव्य देहाय धीमहि तन्नो जीव प्रचोदयात्। जी जी विसर्ग लगा दें, जी या जीव हम गुरु को भी कहते हैं, जैसे गुरु को संस्कृत में जी जीव कहते हैं, हिंदी में बृहस्पति कहते हैं, है ना, गुरु भी कहते हैं, इंग्लिश में जुपिटर कहते हैं, तो ऐसे ही इसका इनका एक नाम जी और जी भी है। स्टेशनरी की कोई भी चीज़ें हम दान पुण्य कर सकते हैं बृहस्पतिवार के दिन। तो दर्शकों, जो भी मैंने आज आपको बताया, थोड़े उपाय बताए, क्यों पिछले महीने से आप करते आ रहे हो, लेकिन इस बार ये नोटिस करके, ये मद्देनज़र रख के, ध्यान करके करना, क्योंकि हिंदू नववर्ष भी है, तो आपको अच्छा लाभ मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ जो आज ये उपाय बताए गए हैं आपकी राशि से संबंधित आपको लाभान्वित जरूर करेंगे। और कुछ एक टाइम टेबल, एक सूची आपके काम आएगी, आपको पढ़ के बता देता हूँ क्या क्या है। 6 अप्रैल प्रथम नवरात्र और नया संवत्सर प्रारंभ, नया साल प्रारंभ, घट स्थापना, दुर्गा सप्तशती का पूजन, माँ भगवती का पूजन से नया वर्ष मनाएं, सदा सुख पाएं। जो लोग अष्टमी करते हैं, किस दिन अष्टमी करेंगे? तेरह अप्रैल की अष्टमी रहेगी, लेकिन अष्टमी का जो समय है सुबह ग्यारह पैंतालीस तक है, उसके बाद नवमी लग जाएगी। जो लोग नवमी करते हैं तो श्री राम नवमी जो है नौ बजकर के बत्तीस मिनट तक सुबह नवमी रहेगी चौदह अप्रैल को, उसके बाद दसवीं लग जाएगी। तो अगर आप नवमी ही करते हैं तो सुबह करें, लेकिन ये नहीं कि आप सोचें कि तेरह तारीख को ही दिन के बारह बजे के बाद हम नवमी कर लें, तो नवमी का फिर महात्म्य है अगले दिन सूर्य उदय व्यापनी तिथि के साथ यदि करते हैं ज़्यादा लाभ मिलेगा। रामनवमी भगवान श्री राम से जुड़े हुए उपाय भी जो आप करना चाहते हैं, जैसे राम नाम का पाठ है, रामायण जी हैं, जो भी आप करना चाहें रामनवमी अर्थात चौदह अप्रैल को करें, बहुत पुण्य के आप भागी बनेंगे।
इसी महीने में 19 अप्रैल की हनुमान जयंती है, उसके कुछ विशेष उपाय बताए जाएंगे, सुनना ना भूलें। भगवान महावीर जयंती 17 अप्रैल की है, उसके भी उपाय करना ना भूलें। और एक खुशखबरी और, रवि पुष्य नक्षत्र, रवि पुष्य नक्षत्र भी 14 अप्रैल का है। तो जो लोग केले की जड़ या हमने आपको बताया था माणिक की जगह सूर्य को बलिष्ठ बनाने के लिए जो लोग उसकी बेल पत्र की जड़ पहनते हैं, बेल की जड़ पहनते हैं, बिल्व जड़ पहनते हैं, तो वो आपके लिए समय बहुत अच्छा आ रहा है, 14 अप्रैल दिन रविवार। लेकिन कंडीशन अप्लाई क्या, सात बजकर इकतालीस मिनट तक, सुबह सात बजकर इकतालीस मिनट तक ही रवि पुष्य नक्षत्र रहेगा। लाभ उठाना चाहते हो तो उठा लेना, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको हमने बताई। आगे हमें क्या-क्या करना है, कैसे कैसे नवरात्र और बहुत सारी पूजाएं करनी है, यूं ही यूट्यूब पर हमारे साथ बने रहिए और बहुत सारी चीज़ें हम आपको बताते रहेंगे। उम्मीद करते हैं आज का ये लघु विशेषांक meen rashi वाले जातकों के लिए लाभकारी सिद्ध होगा। जी,
आपने अपना कीमती समय हमें दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
नमस्कार।
तो देखिए दर्शकों, इस माह भी मेष राशि के साथ हमने सफ़र की शुरुआत की थी। आज अंतिम राशि meen rashi पर हम आ पहुंचे और आपको meen rashi के लिए हमने बताया कि अप्रैल माह को अच्छा बनाने के लिए, बेहतर बनाने के लिए आप अपनी राशि अनुसार क्या विशेष उपाय अपनाएं। तो इन उपायों को ज़रूर अपनाएगा। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बाकी शर्मा जी से व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करने के लिए संस्थान में कॉन्टैक्ट कर आप पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं किसी न किसी रीज़न से, तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। कॉन्टैक्ट करने का समय रहेगा सुबह दस बजे से लेकर शाम के छः बजे के बीच में। अब चलने की दीजिए इजाज़त, नमस्कार। प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं। 27 मार्च लुधियाना, 4 अप्रैल लखनऊ, 17 अप्रैल पटना, 26 अप्रैल जयपुर, 9 मई मुंबई, 22 मई लुधियाना। अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।